नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो खास तौर पर महीलाओं के लिए है क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताय जा रहा है कि Пीरियट के दोरान आपको क्या खाना चाहिए जी हां दोस्तों, पीरियट्स यानिकी मासिक धर्म, महिलाओं में हर महिने होने वाली एक प्रोसेस है, इस दोरान उनमें ठकावट और सुस्ती आती है, कुछ महिलाएं निराशा का अनुभव करती है और वो ज़्यादा गुस्सा करने लगती है, कभी-कभी पीरियट्स के दो दिन तक कुछ महिलाएं अपना देनिक कार्य भी नहीं कर पाती है, और तो और कभी-कभी खराब सेहत और मतली होना भी इनके लिए इन दिनों में सुभाविक होता है, दोस्तों, पीरियट्स के दोरान अपनी अच्छी सेहत के लिए आपको संतुलित और भोजन, पोश्टि धर्म के समय जरूर खाना चाहिए, या आहार ऐसे होते हैं जो आपको पीरियट्स के समय एनर्जी देंगे और पीरियट्स के दर्द को कम करने में भी साहिता प्रदान करेंगे, तो दोस्तों, ऐसे में ऐसे आहार आपको लेने हैं जिनमें आईरन पाये जाता हो, जी हाँ, period के समय body से बहुत ज़्यादा मातरा में खून का भाव होता है, शरीर से खून निकल जाने पर body दुबारा नया खून बनाती है, इसलिए नया खून बनाने के लिए आपके शरीर को iron की सबसे ज़्यादा जरुट पढ़ती है, आईरन में शरीर बहुत जल्दी खुन बना लेता है वैसे भी आईरन युक तक खाना खाने से शरीर में खुन की कमी नहीं होती है और आपका हेमोगलोबिन भी बढ़ता है साथ ही ये आपको कमजोरी भी नहीं होने दिता है ये आपको डिप्रेशन से भी बचाने में मदद करेगा आईरन सबसे ज़्यादा मीट, पालक, फलियां, गाजर, चुकंदर, सेब, अनार और हरी पत्तेदार सबजियों में भरपूर मातरा में पाये जाता है तो इन में से किसी भी चीज़ का सेवन आप कर सकते हैं दूसरे नमबर पर जो आहर आपको लेने वो हैं विटामिन युक्त फल और सबजियां पिरियेट के समय विटामिन वाले फल और सबजियों को खाना बहुत ही जरूरी है इसमें विटामिन E के जरी आप PMS से चुटकारा पा सकती है विटामिन E अंडे की जर्दी और एवोकाडो में बहुत ही अच्छी मातरा में पाए जाता है विटामिन B6 ब्लाउटिंग को कम करता है विटामिन B6 को आप आलू से प्राप्त कर सकती है विटामिन C प्रजनन तंतर को मजबूत बनाने में मदद करता है विटामिन सी आपको कट्टे फलो जैसे की निब्बू, संत्रा, अंगूर, अम्रूत आदी में भरबूर मात्रा में मिल जाएगा तीसरी चीज़ है डार्क चोकलेट जी हाँ डार्क चोकलेट खाने से सेरो टोनी नाम का हार्मोन बढ़ता है जिससे आप डिप्रेशन से बहार निकलती है क्योंकि सेरो टोनी मून को अच्छा बनाने वाला मना गया है और यह आपको खुश रखने के लिए भी जाना जाता है इसलिए मासिक धर्म के समय चोकलेट को जरूर खाना चाहिए डार्क चोकलेट को खाना चाहिए क्योंकि अक्सर मासिक धर्म के दोरान आप डिप्रेशन की सिकार हो जाती है और कभी-कभी निराज भी हो जाती है चोकलेट आपको खुश रखने में आपकी मदद जरूर करेगी अगली जी जाती है अप दोस्तों आपको फेटी एसीट को अपने आर में जरूर करना है पिरियट के दुरान पेट में एठन और दर्द होता है इस एठन और दर्द से बचने के लिए आपको अपने भोजन में ऐसे आहर को शामिल करना चाहिए जिनमें फेटी एसिट भरपूर मातरा में पाए जाते हों इसके लिए आपको लोकी, सुरज मुखी के बीज, मचली और पर्टिसन आप खा सकती है इनमें लिनोलेनिक एसिड होता है जो गर्बाशे के मसल्स को डिला करने में मदद करता है जिससे आपको पेट डर्द और एठन से आराम मिल जाएगा एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि चाई कोफी से इन दिनों में आपको दूरी बनानी है मासिक धर्म के दोरान जहां तक संबव आपको हो सके तो केफीन के सेवन से आपको बिल्कुल बचना चाहिए केफीन चाई और कोफी में पाए जाता है केफीन पेट में एसेट की मातरा को बढ़ाता है जिससे पेट में दर्द होता ही है और अगर पेले से दर्द है तो यह आपका दर्द और बढ़ा सकती है लेकिन अगर आपको बहुत ही ज़्यादा केफीन लेने का मन कर रहा है तो आप कोफी की बजाए चाई पी सकती है लेकिन कम मातरा में कोफी के मुकाबले चाई में कम केफिन पाय जाता है तो दोस्तों ये थी वो चीजें और वो एक भेतरे डाइट जो कि पिरियट के दिनों में आप इनका इस्तमाल कर सकती हैं का सेवन कर सकती हैं जिससे ग्या होगा कि एक तो पिरेट का धर्द भी आपको कम होगा और पिरेट के दिनों में ये चीज़े आपके लिए बेश्टू रहने वाली हैं तो उमीद करता हूँ आपको मेरी ये जानकारी और वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दमाए वीडियो देखने के लिए और अपना खींती समय देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद